एक्चुअल जो क्लासेस हैं अपनी, हम वेट करेंगे ना, अभी आपकी क्लासेस शुरू नहीं हुई हैं। एक्चुअल क्लासेस में भी हो सकता है एक्चुअल क्लासेस जो आपकी स्टार्ट होंगी वो नेक्स्ट वीक से हम स्टार्ट करेंगे। आज के लिए हम लोग क्या देखेंगे कि लास्ट क्लास में जो एक कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया था, उस कॉन्सेप्ट को आज हम फिर से रिपीट करेंगे। रिपीट करने के पीछे की दो वजह हैं। अभी तक वो कॉन्सेप्ट जिसको, जिन भी मेंबर्स को, हमारे जो नए मेंबर्स हैं उनके लिए भी, उनको तो नहीं मालूम, उनके लिए तो हमें करना ही होगा। प्लस मेरे पास मैसेज आए थे कि वो जो तीन लाइंस हम ड्रॉ करते हैं उसमें कुछ इशू आ रहा है, वो कुछ लोग तो कर ले रहे हैं, कुछ कुछ के लिए थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है, तो उनके लिए रिवाइज हो जाएगा ये। <clears throat> तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि उन तीन लाइंस को ड्रॉ करना हम आपको फिर से बताएंगे, उसको देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा उसको। दूसरा, जिनको समझ में आ गया, जिन्होंने हमें charts अपने मार्क करके भेजे थे, तो उनको कुछ ना कुछ डाउट्स हुए हैं, उन डाउट्स को हम लोग अभी क्लियर करेंगे थोड़ी देर में। ओके, ये मान करके चलिएगा कि टर्टल रूल को हम लोग फॉलो करेंगे। एक टर्टल का जो नेचर होता है ना, बहुत आराम आराम से, किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी क्लास में कोई किसी के अंदर होनी नहीं चाहिए, किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं होगी, बहुत आराम आराम से हम लोग चलने की कोशिश करेंगे, लेकिन चलते रहेंगे लगातार, रुकेंगे नहीं। जिस तरह से एक टर्टल का नेचर, नेचर होता है, एग्जैक्ट उसी तरह से आपको मार्केट के अंदर काम करना है, धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे, धीरे धीरे सब कुछ होगा। आप, आपने कोई पौधा लगाया, कोई पेड़ लगाया, उसके ऊपर सौ घड़ा पानी अगर आप डाल दोगे एकदम से, तो वो बर्बाद कर देगा उसको। थोड़ा थोड़ा, जितना जितना आपको ज़रूरी है उतना उतना कॉन्सेप्ट हम देंगे। अचानक से सब कुछ ये लीजिए, ये एंट्री है, ये स्टॉक सिलेक्शन है, ये ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन है, और ये हमारा सपोर्ट रेजिस्टेंस के लाइन्स हैं, ये मेरा टारगेट लगाने के, सब एकदम से लीजिए। उससे कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला, उसके प्रैक्टिस करने के टाइम आपको नहीं मिलेगा, कुछ नहीं होगा। तो धीरे धीरे छोटे छोटे ग्लास में हम आपको पानी देंगे, उसी का आपको यूज़ करना और उसी से फ़ायदा होगा। कोई भी पौधा, मतलब आप सभी लोग जितने भी हो, आप लोगों में से किसी एक ट्रेडर को भी हमने प्रॉफिटेबल बना दिया ना, कोशिश मेरी ये रहेगी कि सभी लोग, सभी लोग मेरे लिए बराबर हो, जितना भी जो भी हम बात करें वो सभी लोगों से करें, किसी एक से नहीं कर रहे हैं। तो सभी लोग कोशिश कीजिएगा कि जो भी कॉन्सेप्ट हम बताएंगे ना, बहुत अच्छी तरह से उसको ग्रैब करने की, बहुत अच्छी तरह से उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिएगा। फिर से हम बोल रहे हैं कि जल्दबाजी में कुछ नहीं होगा। समय जितना मार्केट को चाहिए उतना वो मार्केट ले लेगी, आप देना चाहो या ना देना चाहो। आप अगर मार्केट को देना चाहोगे तो खुश रहोगे, और अगर आप मार्केट को समय नहीं देना चाह रहे हो तो नुकसान हो जाएगा। जैसे कोई एक चार्ट है, मान लीजिए यूएसडीटी का ये, जैसे हायर टाइम फ्रेम पर तो इसका जो सपोर्ट है मेरा 24.35 है, ये रेंजेस काफ़ी पहले की वहाँ गए। कल की क्लास में हम जब डिस्कशन कर रहे थे तब इन रेंजेस को हमने मार्क किया था। फिर सपोर्ट लेकर के वापस प्राइस अपनी इस रेंज के पास में है। टाइम फ्रेम इसका, ध्रुवा माइक अनम्यूट कीजिए।
जी सर।
टाइम फ्रेम हमने क्या बताया था आपको?
One hour.
वन आवर में जाना है। किस तरह से मार्क करेंगे? इतना आ, इस सपोर्ट के पास से हमको मार्क करना है। अप साइड की चलिए वो तो रेजिस्टेंस की बात हो गई। अब ये कैंडल्स हमारे पास हैं, हमें किस तरह से मार्क करना होगा बताइए।
हम लोग चार्ट का लेफ्ट टू राइट वॉच करना है सर।
ठीक है।
उसमें जो लोअर विक होता है वो उसका पहले उसका पहले का लोअर को तोड़ के नीचे आना चाहिए।
हम्म। ओके।
तो उसको पहले मार्क करेंगे।
हम्म।
इन दिस केस अगर आप अभी का जो ग्राफ के हम देखते हैं सर, उसमें जो प्रोमिनेंट जो दिखता है मुझे वो सिक्स थर्टी के बाद जो कैंडल है जो मार्क किया था आपने, हाँ उसका नीचे सर, उसका लेफ्ट साइड वाला, उसका लेफ्ट साइड, उसके बाद same we have to go to the left side, उसके नीचे जो फॉर्म हुआ है एंड अगेन उसका लेफ्ट साइड में जाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
This is mark to support, support के लिए नीचे वाला और नीचे और पीछे जाना पड़ेगा इन दिस केस.
एक्चुअली ये गलत है, सारी लाइन्स हमने डिलीट कर दी। प्राइस मेरा डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपने इसको बना दिया है, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है।
जी।
प्राइस मेरा डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा है। यहाँ पर लो किस कैंडल का आपको नजर आ रहा है बताइए, इसको मार्क कर सकते हैं, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली या ये वाली।
ब्लैक कलर ये वो ब्रेक हुआ बट क्लोज नहीं हुआ सर, वो, वो वाला है। यस सर, फोर्टीन, फोर्टीन थर्टी वाला।
ये हो गई ना मेरी तीनों लाइंस को इस तरह से मार्क करेंगे। आप जस्ट अपोजिट चले गए थे उसके,
ओके यस सर, गलती हुई
ऐसे मार्क करना है।
जी।
ये थ्री लाइन मार्किंग्स बोलते हैं इसको। अभी थ्री लाइन मार्किंग्स में क्या होगा कि जिस एक कैंडल ने लो लगाया होगा मेरा, हमें उसको मार्क करना पड़ता है। किसी भी एक रेंज से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया है ना, प्राइस ने एक मेरा अप साइड का मूव दिखाया। सिंपल सा काम क्या करना है, यहाँ पर अप साइड का मूव अगर दिखाएगा और हाई अप साइड की तरफ होगा हमारा, एक लो होगा और दूसरा मेरा हाई होगा। ओके, अब लो और हाई ये दो तरह की कैंडल, एक कैंडल मेरे पास बन गई, किसी ने एक लो लगा दिया और एक ने हाई लगा दिया। अभी इंपॉर्टेंट क्या हो जाएगा मेरे लिए, कभी भी कोई प्राइस, प्राइस अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए, कोई अगर क्वेश्चन होता तो आप हमसे क्लियर कर लीजिएगा। अभी कोई भी प्राइस अगर मेरा अप साइड की तरफ किसी प्राइस को अगर जाना होगा तो वो किस तरह से रन करेगा, हाई ब्रेक होंगे। अगर प्राइस मेरा लो की तरफ आ रहा है तो लोज ब्रेक होंगे। जैसे यहाँ पर देखिए हमने क्या बताया आपको कि प्राइस ने जो मूव दिखाई है वो डाउन से अप साइड की तरफ, इस कैंडल ने एक यहाँ पर लो लगा दिया है और यहाँ पर एक हाई लगाया। अब प्राइस की मूव्स अप साइड की तरफ है, यानी एक ये कैंडल बनेगी आपकी। उसके बाद में हो सकता है कि इस कैंडल का जो हाई है मेरा वो ये वाला है, हाई प्राइस, ये मेरा हाई प्राइस। अभी हाई प्राइस के पास में जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि कोई एक कैंडल निकल ही जाए, पहली, पहली ही बार में कोई कैंडल निकल जाए। हो सकता है कि यहाँ पर आपको किस तरह की मूवमेंट्स नजर आए, प्राइस ने निकलना तो चाहा अप साइड की तरफ ऐसे ऐसे करके, लेकिन एट द एंड वो अंदर आ गया। तो अभी जहां तक भी प्राइस ने अपना एक मूव लगाया होगा वहां तक इस, ये एक विक बना देगा। हम क्या करेंगे, इस विक को इग्नोर कर, हमें विक नहीं चाहिए। तो अभी भी मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट कैंडल बनी है वो यही वाली कैंडल बनी जिसने लो लगाया है। ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल है, जैसे यहाँ पर लिख देते हैं इंपॉर्टेंट प्राइस कैंडल है। कब तक ये इंपॉर्टेंट बनी रहेगी? जब तक प्राइस हमारा इस रेंज के ऊपर नहीं चला जाएगा। अगर प्राइस हमारा अपनी रेंज के अंदर ही बार बार कंसोलिडेट कर रहा है कि यहाँ पर ओपन हो गया, विक इसने बना दिया, फिर नीचे की दिशा में प्राइस आपका आ गया, तो मेरे लिए ये भी अभी इसका ब्रेकआउट हुआ नहीं जब तक प्राइस मेरा क्लोज, क्लोजिंग नहीं दे देगा वहां। हमें वेट करना होगा कि प्राइस मेरा वापस से क्लोज हो जाए उस रेंज पर। जैसे ही मेरा प्राइस क्लोज होगा हम क्या करेंगे, मार्क कर लेंगे। अब यहां पर देखिए, जैसे फोर्थ कैंडल ने जाकर के क्लोजिंग दी, यहां से क्लोजिंग मिल गई प्राइस को। अब जैसे ही प्राइस मेरा क्लोज होगा हम इसको कब तक मार्क नहीं करेंगे, जब तक कि प्राइस मेरा इस वाले लेवल के भी ऊपर क्लोजिंग नहीं दे देगा। ये वाली कैंडल है, अभी हम इसको मार्क नहीं करेंगे। देखिए कहां तक मार्क नहीं किया था, इन दो कैंडल्स ने भी जब ब्रेकआउट दिया तब भी मार्क नहीं किया। प्राइस ने जब इस वाली एक कैंडल के थ्रू क्लोजिंग दे दी हमने तब भी मार्क नहीं किया। हमें वेट करना होगा कि जैसे प्राइस ने इस वाली कैंडल के ऊपर फोर्थ कैंडल ने क्लोजिंग दे दी, तो जब तक फोर्थ कैंडल के ऊपर प्राइस हमारा नहीं निकल जाएगा तब तक हम इस कैंडल को मार्क नहीं करेंगे। तो ये वाली जो मेरी कैंडल बनी ये मेरी क्लोजिंग की कैंडल है, ये क्लोजिंग की कैंडल बन गई। जैसे प्राइस ऊपर निकला हमने इसको मार्क कर लिया। अब हमें क्या देखना है कि प्राइस मेरा अपनी इस वाली कैंडल को भी ब्रेक कर दे। क्या होगा, जैसे प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकलेगा। अच्छा, इस चीज को मान करके रखिएगा कि यहाँ पर भी प्राइस ने एक ही बार में ब्रेकआउट नहीं किया होगा, यहाँ पर भी इस तरह की दो तीन चार कैंडल्स बनी होंगी, हम उनको ड्रॉ नहीं करेंगे। हम डायरेक्ट ये मान करके चल रहे हैं कि इस कैंडल के ऊपर प्राइस आपका निकल गया, हमने इनको मार्क मार्क किया ना। अच्छा, यहाँ पर ये चीज जरूर ध्यान रखिएगा कि ये जो क्लोजिंग की अपनी कैंडल थी, क्लोजिंग कैंडल को हमने कब तक मार्क नहीं किया था, जब तक कि इसका क्लोजिंग वाली कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हो गया था। जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं हो जाएगा, क्लोजिंग कैंडल का ब्रेकआउट, देखिए लिख देते हैं यहाँ पर breakout of closing candle. Mic unmute कीजिए अपना, क्लास से हम फौरन आउट कर देंगे आपको, ये लास्ट वार्निंग है, तुरंत अपना माइक अनम्यूट कीजिए। ये मेरी ब्रेकआउट की क्लोजिंग कैंडल हो गई। अब ये वाली जो मेरी कैंडल है इसके ऊपर जब प्राइस निकलेगा, कंफ्यूज मत होइएगा बिल्कुल भी। अभी हमने कितनी लाइंस यहाँ पर मार्क की है, टोटल टू लाइंस, दो लाइंस हमने मार्क की है, लेकिन हमें मार्क कितनी लाइंस करनी है, थ्री लाइंस। थ्री लाइंस की मार्किंग के लिए फोर लाइंस के ब्रेकआउट हमको चाहिए, फोर कैंडल्स के ब्रेकआउट। बट यहाँ पर टोटल कितने ब्रेकआउट अभी तक हमको मिले हैं, देखिए एक कैंडल, दो कैंडल और ये तीन कैंडल। अभी थर्ड कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हुआ है, मतलब कि थ्री लाइंस का जो फॉर्मेशन हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर, अभी ये पूरी तरह से मार्क्ड आउट नहीं है। वापस हमें क्या काम करना होगा, अपनी इस वाली कैंडल के ऊपर भी प्राइस के ब्रेकआउट का वेट कर। जैसे ही प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकलता है, यहाँ पर भी हो सकता है ना कि प्राइस आपका बार बार अपसाइड की तरफ जाने की कोशिश करे, फिर अंदर आ जाए इस तरह से, फिर निकलने की कोशिश करे, फिर अंदर की दिशा में आ जाए ऐसे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट कैंडल्स होती हैं, बहुत पावरफुल कैंडल्स होती हैं। यहाँ पर वॉल्यूम्स भी आपको बहुत ज्यादा इंक्रीजिंग वे में मिलेंगी, तो इतनी आसानी से प्राइस ब्रेकआउट नहीं होगा। और जैसे ही प्राइस ब्रेकआउट होता है, प्राइस आपका फिर से अपसाइड की तरफ, तो जब प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाएगा, ये फाइनल क्लोजिंग हो गई। यहाँ पर भी लिख देते हैं इसको, ये हो गई मेरी फाइनल क्लोजिंग, है ना। फाइनल क्लोजिंग जैसे ही आपको मिल जाएगी, आपके पास आपकी फॉर्मेशन आ जाती है, यानी कि थ्री लाइंस मार्किंग। अब ये जो तीन लाइंस आप मार्क करोगे, टोटल इंपॉर्टेंट फॉर्मेशंस आपकी कौन कौन सी बन जाएंगी यहाँ पर, इंपॉर्टेंट कैंडल्स जो होंगी, एक तो ये वाली कैंडल होगी, दूसरी ये वाली कैंडल होगी, तीसरी ये वाली कैंडल होगी और फोर्थ ये वाली कैंडल। ये चार कैंडल्स इंपॉर्टेंट बन जाएंगी हमारे लिए। अब ये जो लाइंस आपकी बनी, ये वाली, ये वाली, ये लाइंस एंड थर्ड, हमें क्या करना है, इन तीन लाइंस का यूज करना है फ्यूचर के सपोर्ट और रेजिस्टेंस को डिफाइन करने के लिए। इन तीनों ही लाइंस का मेरे लिए ये तीनों लाइंस इंपॉर्टेंट, यहां से लेकर के यहां तक, ये तीनों एक इंपॉर्टेंट जोन बना देंगे आपके लिए। प्राइस के जो मूवमेंट करने का एरिया बनेगा, इंपॉर्टेंट प्राइस मूवमेंट एरिया, ये तीनों लाइंस। अब हमें ये देखना होगा कि प्राइस यहां पर रिएक्ट किस तरह से कर रहा है। आपका काम सिर्फ इतना है कि प्राइस के रिएक्ट करने का जो एरिया बना ना, ये प्राइस मूवमेंट्स का जो एरिया बना, आपको पूरी तरह से इसको ऑब्जर्व कर लेना है, हमारा प्राइस किस तरह से मूवमेंट कर रहा है। ये जो इन बिटवीन रह रहा है, तो क्यों इस तरह से प्राइस मेरा इस एरिया पर है, तो क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि प्राइस जैसे जैसे मेरा, जैसे ये वाली कैंडल हो गई, ये वाली कैंडल हो गई, ये हो गई, ये हो गई, अचानक से प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ क्यों नहीं चला जा रहा है, ये यहाँ पर रुकने की कोशिश क्यों करता है? और जैसे ही प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ जा रहा है तो यहाँ पर ये ब्रेकआउट मार देता है, एक बड़ा मूव आता है। तो ये जो हाइस और लोज हैं, अभी आपको क्या करना है, डाउन से अप साइड की तरफ जो प्राइस जाएगा हमारा, ये लो से हाइस का मूवमेंट हमें मार्क करना है। और टोटल ये जो तीन प्राइस के जो एरियाज आप एरियाज आपके बने हैं, हमें इन तीनों प्राइस के मूवमेंट्स को देखना है, यहाँ पर क्या मूवमेंट प्राइस कर रहा है। ये याद रखिएगा कि आपके लिए ये तीनों ही लाइंस इंपॉर्टेंट है। प्राइस में हमें यहाँ पर करना क्या है, बाइंग करना है, सेलिंग करना भी बहुत, तो इसके ऊपर अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, बिल्कुल भी डिस्कशन इसके ऊपर नहीं होगा। जस्ट क्या करना है कि जो एरिया भी हम आपको बता रहे हैं कि कौन सा एरिया मेरे लिए इंपॉर्टेंट हुआ, इसका यूज कैसे करना है, हमें इसके ऊपर ट्रेड कैसे करना है, स्टॉप लॉस वगैरह क्या होंगे, अभी सब काफी दूर की बात है, बहुत सारी चीजें इसके अंदर भी एलिमेंट्स आपके यूज होंगे।
<clears throat> बहुत सारे इवेंट्स अभी यूज होंगे। तो धीरे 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 करके सौ पॉइंट है तो अभी तो उसमें सीएम को लग रहा है ये एक पॉइंट है सिर्फ। अभी आपका जो काम चलेगा सिर्फ इस एक पॉइंट के ऊपर चलेगा, कैसे मार्क करना है। आई थिंक ज़्यादा क्लियर हुआ होगा अभी। आप सभी लोगों के पास एक्सेस है, अपने माइक्स को आप अनम्यूट कर सकते हैं। अगर कुछ क्वेश्चन है इसको लेकर के तो क्लियर कर लीजिए, अभी क्लियर कर लीजिए, उसके बाद में हम लोग चार्ट पर चलते हैं। सभी लोगों के पास एक्सेस है।
सर ये जो फर्स्ट कैंडल मार्क किया आपने इंपॉर्टेंट प्राइस कैंडल
हम्म।
ये किस बेस पे की है?
ये हमने बताया ना कि प्राइस मेरा डाउन से जब अप साइड की तरफ जाएगा, यहाँ पर देखिए प्राइस मेरा किसी एरिया से जब अप साइड की तरफ जा रहा होगा तो मतलब कहीं ना कहीं पर एक लो लगा होगा, कहीं ना कहीं पर एक हाई लगा होगा। हमने क्या किया था, ये फर्स्ट कैंडल थी जिसने एक लो लगाया था और एक हाई लगाया था, इस वजह से हमने क्या किया, यहाँ पर एक हाई मार्क कर लिया, क्योंकि ये जो क्लोजिंग की कैंडल थी इसने ब्रेकआउट कर दिया, इसलिए हमने फर्स्ट वाली कैंडल को मार्क किया। ये प्राइस में अप साइड की मूवमेंट थी। अब यहीं से प्राइस अगर मेरा डाउन साइड की तरफ गिरेगा इस तरह से, तो हमें क्या मार्क करना होगा, जैसे यहाँ पर हमने हाई मार्क कर लिया है, वही आप यहाँ पर क्या करोगे, लो मार्क करना पड़ेगा। वाइस वर्सा होगा, जस्ट सब एक्सपीरियंस होल्डर हैं सभी लोग, इतना तो समझ में आ रहा होगा ना। ये हमने अप साइड के लिए किया है, अब यही काम आपको डाउन साइड की तरफ करना है। यहाँ पर आपको क्या मार्क करना होगा, लो। प्राइस जब गिर रहा होगा तो हमें लोज को मार्क करना है। ये एरियाज जो हमने मार्क किए ना, यहाँ पर जस्ट अभी हमने आपको हाई को मार्क करना बताया, लोज को कैसे मार्क करना होगा, अब इसको सीधे चार्ट पर हम लोग समझते हैं। यहाँ पर देखिए कौन कौन सी कैंडल्स हमने मार्क की थी। इस एक कैंडल ने मेरा लो लगाया था, है ना, लो यहाँ पर है एंड हमें जिस कैंडल ने लो लगाया हुआ है हमें जस्ट इसका हाई मार्क कर, हाई मार्क आप कर लोगे, देन हाई मार्क करने के बाद में जैसे ही प्राइस इस वाली कैंडल का हाई ब्रेक करेगा, मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट हो। वन प्लस सिक्सटी आपको रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है, क्लासेस ऑलरेडी हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। ओके, इस वाली लाइन को हम लोग डिलीट कर देते हैं। टोटल समझ में आ रहा है ना, यहाँ पर हम लोगों ने तीन लाइन, अब प्राइजेस के जो इंपॉर्टेंट एरिया मेरे बन गए वो एक 25.40, 24.95, 24.57, ये तीन पॉइंट्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो गए, हमने इनको मार्क। अभी देखिए यहाँ पर हमने मार्क क्या किया था, एक यहाँ पर देखिए मार्क हमने क्या किया था, सबसे पहले एटीन्थ ऑफ दिसंबर का हाई मार्क कर लिया था, सॉरी हाँ एटीन्थ ऑफ दिसंबर इसका ये हाई मार्क कर लिया था। टाइम क्या है, सेवन थर्टी। सेवन थर्टी के बाद में दूसरी जो कैंडल हमने मार्क की है वो एट थर्टी की थी, अगेन हमने जो मार्क कर ली है वो टू थर्टी की कैंडल, इस वाली कैंडल को। और उसके बाद जितने भी मूवमेंट्स हो रहे हैं हमारे, वो इन कैंडल्स को हमने मार्क नहीं किया है। इसको थोड़ा देखिएगा ध्यान से कि यहाँ पर हमने इन कैंडल्स को मार्क नहीं किया है, हमने सिर्फ और सिर्फ जितनी भी एक्टिविटी अपनी की है कैंडल्स के ऊपर वो सारी की सारी हमने की है इस वाली रेंज पर, एक, दो और तीन। अब देखिए प्राइस जो हमारे सपोर्ट्स ले रहा है वो अपने इन्हीं पॉइंट्स पर ले रहा है, 24.50, 24.95 और अगेन जो डाउन साइड की तरफ इसके सपोर्ट्स है 24.57।
यहीं पर प्राइस अपने सपोर्ट। मेरे लिए ये तीन लाइंस इंपॉर्टेंट है, कैसे यूज किया जाएगा, कब हम अब देखेंगे कब डाउन देखेंगे, अभी इसके ऊपर बिल्कुल सोचने की भी जरूरत नहीं। किसी भी स्टॉक में आप लगा दो, जैसे ये तो स्टॉक नहीं है तो करेंसी का चार्ट है, उसके ऊपर भी Price Action वैसे ही काम करेगा जैसे आपका स्टॉक्स के ऊपर करेगा। किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी मत कीजिएगा, कोई भी लोग। और जो जो कॉन्सेप्ट्स हम बता रहे हैं बहुत ध्यान से, मन लगा के, आराम से समझने की कोशिश कीजिएगा। ऐसा नहीं कि क्लास खत्म हो गई चलो अब नेक्स्ट क्लास में जो होगा उसको देख लेंगे। क्लास खत्म हो जाने के बाद में अच्छी अप्रोच ये बोलती है, अगर लर्निंग अप्रोच आपके अंदर है तो कम से कम आप 150 चार्ट तुरंत के तुरंत आप ड्रॉ करके देखोगे उसको। अगर क्यूरियोसिटी है अंदर इस तरह की, तुरंत आप मार्क करके देखोगे। लाइव मार्केट में इसको यूज करना है और लाइव मार्केट में ही प्राइस को देखना। जो मेथड्स हमने बता दी इसको यूज कीजिए और इसी के ऊपर करिए प्रैक्टिस। कोई क्वेश्चन है तो अभी हमको उससे आप अपना क्लियर कीजिए। अरे सर कुछ बोलेंगे भी। सागर, आपको आवाज़ नहीं आ रही मेरी?
हेलो
जी हाँ तो बोलिए।
सर, जब हम लोग आवरली चार्ट जब देखते हैं <clears throat> तो गैप अप ओपन होता है सर, वो लास्ट कैंडल जो रहता है वो 15 मिनट्स का रहता है, तो गैप अप ओपनिंग होता है तो उसको ब्रेकआउट कंसिडर करना है या कैसा करना है सर उसको, क्योंकि एसबीआई चार्ट में आ रहा था वो दिक्कत मुझे।
हाँ हाँ, गैप अप हो रहा है, आप उसको मार्क कर लो।
कर सकते हैं, ओके सर।
हाँ विकास, आप अपना माइक अनम्यूट कीजिए जरा। विकास नहीं, सॉरी सागर है। अगर प्राइस आपका गैप अप भी हो जाता तो हम उसको कंसिडर कर लेंगे। अब जो आपका काम बचेगा वो सिर्फ और सिर्फ अपनी इन रेंजेस को प्रैक्टिस करना है, इन रेंजेस को मार्क करना है और मार्क करने के बाद में किस तरह के प्राइस मूवमेंट्स कर रहा है, प्राइस यहीं से क्यों आपका अपसाइड की तरफ गया और वहीं से क्यों सीधे डाउन साइड की तरफ चला गया। नियरली सपोर्ट्स कौन से हो सकते हैं। अब जो प्राइस हमारा गिरेगा डाउन साइड की तरफ, क्योंकि <laughs> यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस ने अपने हाइस को प्रोटेक्ट किया है। अब ये हाइस प्रोटेक्शन लोस प्रोटेक्शन भी काफी दूर की बात है। अभी फिलहाल हमको ये देखना है कि 24.95 ये अपना सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस जब इस रेंज पर अगर गिरता है तो क्या Price Action यहाँ पर फॉर्म होते हैं। हम लोग किसी तरह के जोन के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं, हम एग्जैक्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट्स की बात कर रहे हैं। वन लाइंस में कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करेंगे वन लाइंस में। दूसरी चीज, आज अभी और कुछ हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, आगे के जो चैप्टर्स हैं आगे जो हम लोग पढ़ेंगे उसको कल डिस्कस करेंगे। और बस आज की क्लास हम लोग यहीं पर खत्म करेंगे।
हाँ हेलो सर, एक क्वेश्चन था।
हाँ बताइए।
सर ये जो अपन ने अभी रेंजेस ड्रॉ करी है, अ, थोड़ा सा बैक लेंगे क्या चार्ट को हल्का सा?